हे दोस्तो वेलकम टू आर चैनल स्टॉक मार्केट इंडिया आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर जेनुएन इंफरमेशन और आपका कोई क्वेरी जातो मुझे कमेंट करके जरूर बताना तो दोस्तो आज है 16 अफ डिसेंबर और आज की डेट में सबसे ज्यादा जो हाइलाइट स्टॉक था वो था मैजेसको क्योंकि कल 15 डिसेंबर को मैजेसको ने रेकॉट तो डिविडेंड दिया है 944 रुपई का डिविडेंड दिया है बट उसके बाब जूद भी आज की के साथ समझाऊंगा और उसके साथ साथ दोस्तों मैं डिटेल निवेशा के लिए बोलना चाहता हूं यहां पे आपको बहुत ज्यादा चौकन रहना है दोस्तों बी अलट तो यह एक ट्रैप है दोस्तों आप और आपको यह ट्रैप में फसना नहीं है तो दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको सिंपली यह चार्ट चीजों को तयार रखना है आपका अधार कार्ट आपका पैन कार्ट एक कैंसल चेक एन आपका सिगनेचर और आधे घंटे के अंदर आपका डीमेट आकाउंट बन जाएगा तो द चार्ट पेटन हम देख लेते हैं यह पर देख सकते हैं जियादा पुराना कमपणी है नहीं 2015 में लीट आपको चेक्ट को नजर आएगा बहुत कोई मत्र उपर की तरफ अब ट्रेंड मूट में नजर नहीं आएगा तो दोस्तों अभी चलिए आपको कुछ इंट्रेस्टि आपके सामने दिखाना चाहता हूं यहां पर देखिए आज की डेट में जो मार्केट कैपिटल है 2944 करोर का यानि एक स्मॉल कैप शेर है यानि आप अगर इसको अगर मतलब पूरा फीगर में अगर 3000 करोर और भी मान के चल सकता है कि 3000 करोर का मार्केट कैपिटल है तो आपको हमेशा यह कुश्चन तो आपको दिमाग में इतना छोटा कंपनी होने के अबजूद भी इतना बड़िया डिविडेंट कैसे डिक्लियर कर दिया तो दोस्तों इसका पीछे भी एक कारण है उसको वह भी मै में जिसको का एक जो ऑफिस था क्योंकि यह आई-टी सेक्टर का कंपनी है और बाहर भी यह ट्रेड होता है में जिसको का तो वहाँ पे से यहाँ पे मैं जिसको कुछ पैसा मिला है कितना मिला है यहां पर देखें पांत सो तेरा मिलियन डॉलर यानि अगर आप बेंडियन क बाद ने में इसका चैनल का चार्ट पेटन दिकाऊंगा या पीडिकिय शेयर कहां से जिर टाइब के शारे थिंट इन सो का शेयर अभी 970 यानि छे मैंने में तीन गुना तीन गुना रिटन दिया या पे देखिये दोस्तों लगबग तीन गुना के आसपास आपको छे महने म उसमें सेटल हो गिया ठीक है अब बात आया था कि इसका में जो कल जो यह नोटीस आया था रात में यह पर देख सकते यह जो डिविडेंड का नोटीस अब बात आता सब कुछ खेल यहां पर दोस्तु बहुत ध्यान से समझना ठीक है कंपणी ने देखिए यहां पर डिक्लियर किया 15 दिसमबर को यानि कल डेट पर कितना परसंट डिविडेंड दिया है जो इसका फेस बैलू है पांच पर फेस बैलू आला स्टॉक के ओपर यहां पर यहां पर उननीस हजाद चारसी परसंट का डिविडेंड दिया है नौसो च 424 का था यहां 3,000 करोड का बार्केट वाला कंपनी ने 2700 करोड का यहां पर डिविडेंड दे दिया ठीक है इसका मतलब क्या है कि कोई भी एट बॉन शायर बाद वह जाता है अधे में पहले आर्ट ड्रग ड्रॉम यह स्टॉक्ँ बिदी इस को पता नहीं कितना कोई कमपनी अगर नहीं देखा जाने और वह इतने इतना बड़ा मार्केट कैपिटल तो उसमें कोई फरक नहीं पड़ता शेयर प्राइज में ठीक है बट यह कंपनी में यह शेयर प्राइज में फरक पड़ेगा क्यूंकि तीन हजार करोड का एक कंपनी ने 2700 के उपर मैं 2800 पकर के चलता हूँ 2800 करोड का यहां पर डिविडेंड डिकलेर किया है मतलब टोटल जो कंपनी का खर्च होगा तो बाकी रहेगा कितना 200 करोड का ठीक है तो यह डिविडेंट जब एक्जीक्यूट होगा रेकॉर्ड डेट के बाद आज की डेट में जो इसक दिखने को मिल रहा है 975 का यह जब डेकॉर्ड डेट के बाद दोस्तों यह लगबख 50 की नीचे आ जाएगा ठीक है 30-40 रुपए पर आ जाएगा और उसका कारण क्या है मैं आपके साथ शेयर कर दिया उसके बाब जूद भी आपको यहां पर निवेश करना है तो दोस्तों यह पूरा का पूरा ट्रैप है आपको यहां से बच करना चाहिए आई टी सेक्टर में बहुत बढ़िया कंपनी है दोस्तों इंफोसिस टीस में कल इंफोसिस के ओपर भी वीडियो बनाया जहां पर आपका पैसा सेफ भी रहेगा और आपको अच्छा सा रिटर्न भी यह एक ट्रैप है ठीक है और यह जो चीज है ना यह जो कारण के चलते आज इसके शेयर प्राइस में कोई भी तेजी दिखाई नहीं दिया यह है प्रॉपर रिजन दोस्तों तो दोस्तों चलिए आज एनसी क्यों पर क्या कारवार हुआ है वो भी हम देख लेंगे देख सक भी बोला आपको कि जितना डिविडेंट दिया उतना सेटल हो जाएगा एक और देट के बाद ठीक है तो यह 974 के नीचे नहीं गया आप देख सकते और जो लास्ट रिपाइस निकल का रहा है 976 रुपए का लगबक 0.65 परसन के अज गिरवाट रहा बाइंग साइड में थ यह बोलना चाहूंगा कि इस टाइप का जो ट्रैप मैं बोलूंगा एक तरह सार यह टैप है यह ट्रैप में आपको फसना नहीं है यह सब बस आप एक्सप्रियेंस कीजिए यानि दूर से देखिए क्या होता क्या है एक्च्वली ठेक उसके बात दोस्तों आप देखना मजा आएगा कि बोलो कि यहां पर ट्रैप में फस जाता है दोस्तों और डीटेल निवेशक यही गलती है क्योंकि जब शियर प्राइज में तीजी आ रिटेल निवेशक उसमें निवेशक कर्ता है जो बिल्कुल भी करना नहीं चाहिए तो दोस्तों होप फुलिए आपको समझ आ गया मैं क्याना क्या चाहता हूं और आपको प्रोपर रिजञ संदेखे भीसम एक्षाय उसमें बैस नहीं करना जाया मं चाहिए senior παीव मिल यह क